आज हम सेकंड फीचर पढ़ने जा रहे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टन फीचर है इबुक्स का और हम उसे कहेंगे ओडियो नरेशन देखते हैं कि आजगता है आजगता है आजगता हैं वह आजगता है और दूसरा जो एहम आजगता है जिसमें से यह डेटा लिया गया है और एक्जेम्पल्स ली गई है वह टाप, क्लिक और रीड ग्रोइंग रिडर इन दोनों ने और क्या इंपॉर्टन चीज बताईए कि narration क्या चीज़ होती है तो बन्यादी तोर पर audio narration आपकी जो e-books होती है या आपके पास जो tabs हैं या iPads हैं उसके अंदर एक ऐसी option होती है button की इसे हम click करते हैं तो उसके वो उस button के through किताब खुद आपको read out करके बताती है कि कहानी क्या है उसमें self reading का या read aloud का जो है options मौजूद होते हैं यह typical feature है जो आपको instructional e-books के अंदर भी मिल जाता है ना सिर्फ कहानियों की किताबों के अंदर वो instructional e-books जिसके अंदर instructions भी दी होती हैं कि आपने क्या करना है या आपके curriculum or textbook से related instructional textbook के अंदर भी आपको auto reading का जो है caption मिल जाएगा इसके लावा आजके लापको अख़बारात के अंदर भी जब हम इंटरनेट के ओपर अख़बारात को पड़ए होते हैं तो इसके अंदर भी caption मौजूद होता है आप बन्यादी तोर पे यह जो टैप मौजूद होती जिस तरीके से एक आम किताब बच्चों को help out करती है कि जब हम किताब बच्चों के साथ बावाजे बिलंद पढ़ते हैं रीड इलाउट पढ़ते हैं तो बच्चे को पता चलता है कि इसके अंदर रीड इलाउट करके सुनाते हैं बावाजे बिलंद किताब सुनाते हैं उसके बाद बच्चे खुद बावाजे बिलंद किताब पढ़ते हैं तो उनकी रीडिंग फ्लूएंसी उनकी स्पीड जो है एक्यूरीसी जो है वो बढ़ती चली जाती है तो ना सिर आम किताब जो क हम बावाज बलंद किताब पढ़के बच्चे को सुनाते हैं और फिर बच्चे को कहते हैं कि वो बावाज बलंद किताब पढ़के हमें सुनाए या पैराग्राफ सुनाए तो बच्चे जब उसकी रीडिंग कर रहे होते हैं तो डेफिनेटली वो न चीजों को को याद कर लेते हैं उन इलफाज को याद कर लेते हैं जैसे वो हमने पड़े होते हैं सेम वे एबुक के अंदर यह असानी होती है कि बच्चे उसे बाहर पर क्लिक करके सुन सकते हैं समझ सकते हैं उसे याद कर सकते हैं इस तरीके से उनकी जो रीडिंग फ्रॉएंसी है बिल उन्हों ने struggling reader के साथ e-books को इस्तेमाल किया है और वो क्या कहती है कि उनका experience किया रहा है अब struggling reader वो होते हैं जो अपनी उमर से जो उनकी reading capability होनी चाहिए उससे थोड़ी कम होती है और अभी वो reading में struggle कर रहे होते हैं और अभी proper जो उनकी age के मताबिक reading capability है वो develop नहीं हो पाती है claim यह है in teacher का कि जितने ज्यादा बच्चे सुनता है reading को और fluency उसकी उतनी ही develop होती चली जाती है इसका मतलब यह हुआ कि किताब ना से पढ़ना जरूरी है बलके सुनना भी जरूरी है और सुनने से reading जो है वो influence करती है अब हमारे e-book के अंदर जो feature मवजूद होता है audio narration का यह एक ऐसा feature मवजूद होता है जिसमें बहुत तरीके के साथ किताब को पढ़ा जा रहा होता है words bestress किया जा रहा होता है इसा ही pronunciation होती है बहतरीन accent होता है अच्छी तरीकी से modeling की जा रही होती है कि यह है तरीका अच्छी तरीकी से पढ़ने का तो जैतना बच्चे अच्छी listening skills उनकी develop होती है वो तो होती है पर जितना अच्छा वो reading सुनते है उतनी अच्छी उनकी जो है लेकिन हम समझ नहीं पाते कि यह क्या लिखा है तो comprehension जो है reading comprehension यह फ्लॉएंसी से हट के एक अलग feature है जब हम सिर्फ फ्लॉएंसी के ओपर focus करते है तो student का अमोमन focus comprehension से हट जाता है अज्यों के मारा main मकसद है reading का कि ना सिर्फ वह आप पढ़ें प्लॉएंसी के साथ accuracy के साथ correctly सही pronunciation के साथ बलके और वो यह भी देखें कि इसमें लिखा क्या है उसको properly understand करें जब हम अपने audio narration के साथ किताबों को बच्चों के साथ read out करते हैं बच्चे जो हैं वो पोस कर सकते हैं वो रोक सकते हैं वो repeat कर सकते हैं आव थोरी देव सकते है हैं वो गूगल कर सकते हैं और भी different किसम की features रहें वो देख सकते हैं और बार-बार repeat करके सुन सकते हैं इस तरीके से उस page के उपर जो words है ना बनियादी तौर पर बच्चों का उसको समझना उसकी मिनिंग को समझना understand करना भी आसान हो जाता है audio narration के जहां आपकी फायते हैं वहां definitely दो तीन drawbacks भी है और उसको हम देखते हैं कि वह हमें teachers क्या बताते हैं कि वह क्या है elementary school के जहां यहां जिकर हो रहा है क्योंकि यह American schools है जिनका data है American studies है उनका sample American schools के वहां elementary school kindergarten से शुरू होता है और grade 5 तक रहता है तो kindergarten आपकी elementary school का पहला grade है तो इसको अपने जहन में रखेगा क्या पाकिस्तान के primary school education और हमारे elementary से इस elementary को मिक्स ना करते है elementary school teacher यह बताते हैं कि हमें students के उपर आख रखनी पड़ती है उन्हें देखना पड़ता है कि बच्चे जो है वो सिर्फ read me वाली option तो नहीं दबा रहे और सिर्फ सुन रहे हैं ना कि उसको practice करें कि जब read me हो गया audio narration जो है आपके सामने आगी कि इस paragraph को कैसे पढ़ना है जुम ना करें और अपनी under supervision यह practice ना कराएं टीचर कहते हैं कि हमोमन यह होता है कि बच्चे जो है वो सुनते हैं सुनने के बाद वो फिल्प कर देते हैं पेज उनकी concentration span जो है वो इतना अच्छा नहीं होता तो यह important चीज़े हैं जो हमें यह बताती हैं कि जब हम audio books या e-books इस्ते कर रहे होते हैं उसमें जितनी भी options होते हैं अज जब हम जोटे बच्चों के साथ काम कर रहे होते हैं तो उनमें self-regulatory skills develop नहीं होती है teachers की और पेरेंटर supervision बहुत ही important होती है ताकि वो बच्चों का focus maintain रखे और यह मकसद है reading का या literacy development का वो अचीव हो सके